Co-powered by Tecno.
Rahul ji के घर, खड़गे जी के घर, उनके निवास पर, यूपी में अजय राय के निवास पर चाट पकौड़ी, समोसा, मिठाई कुछ भी मंगाया जाता होगा तो लाने वाले का नाम और मोबाइल नंबर दोनों आता है। क्या आप किसी बिल्डिंग में रहते हैं, वहां भी पूरा आता है कि फला आए हैं, इनका नंबर ये है और फोटो भी आती है उनकी, वहां बंद करा देंगे? नहीं ना। पूरा देश इसी पे चल रहा, बिना नाम बताए तो आपकी एंट्री नहीं है घर में, अपार्टमेंट में, कोठी में। राहुल गांधी से कोई बिना नाम बताए मिल सकता है क्या? मुझे नाम नहीं बताएंगे, ये हिंदू मुस्लिम में बांटने की कोशिश है, ये जात में बांटने की कोशिश है। कह दो हिंदुस्तानी आया है, मिलने सिक्योरिटी जाने देगी? नहीं ना। खड़गे जी के जाने देगी? सोनिया जी के जाने देंगे? नहीं ना। नाम पता सब बताना पड़ेगा और ये भी लगाना पड़ेगा। तब यही दिक्कत है, यही से देश टूट जाएगा। किसकी पैरवी कर रहे हो भाई और क्यों कर रहे हो? वहां बताना पड़ता है ना। क्या मुसलमान को छूट है कि राहुल जी से वो बिना नाम बताए मिल ले? नहीं। दलित को छूट है? नहीं। फिर सबकी झाड़ा तलाशी होती है। क्या समस्या है? देश टूट गया, देश टूट गया क्या? अरे पार्टी के दफ्तर तक में तो आदमी घुस नहीं पाता बिना नाम पता बताए, चाहे इनकी हो चाहे उनकी हो। चाहे उससे एक चाय मंगाओ, जोमेटो है क्या है, टोमेटो है, उससे कुछ मंगाओ, पूरा डिटेल आता है कि नहीं आता है? तब वहां देश नहीं टूट रहा। अजब तमाशा है, पूरा देश टूट जाएगा। विकास बाबू ने कहा उनकी जानकारी थोड़ी सी गड़बड़ है, या प्रवक्ता के नाते मजबूरी भी हो सकती है, जानकारी भी गड़बड़ हो सकती है। ये वो कह रहे थे कि अयोध्या में 22 जनवरी को 1 लाख लड्डू आए थे। 22, फिर कह रहे लोकसभा चुनाव के बाद का खेल है, 22 जनवरी को लोकसभा चुनाव नहीं हुए थे। अब यही तो जानकारी नहीं होती, यही भटक जाते हैं। मैं हमेशा कहता हूं जानकारी पूरी रखो। और आंध्र प्रदेश में सरकार लोकसभा के साथ बदली है, उससे पहले तक वहां जगन रेड्डी थे, इसलिए जानकारी नहीं थी। चलो कोई नहीं, जानकारी कई बार नहीं भी होती, विस्मृत भी हो जाती है, ठीक है ना, तो उसमें कोई समस्या नहीं, लेकिन जानकारी रखनी चाहिए। अगर हम प्रवक्ता हैं तो जानकारी रखनी चाहिए। अब मूल विषय ये होता है कि कोई भी समाज, कोई भी सभ्य समाज आखिर कैसे स्वीकार कर सकता है कि उसके खाने में उसकी जाति कोई हो, धर्म कोई हो, उसके खाने में खाना लाने वाला, बनाने वाला थूक दे, उसमें मानव अपशिष्ट मिलाए जाए, कोई कैसे मंजूर कर लेगा? नहीं ना। इसके वीडियो आ रहे हैं लगातार, उसके खिलाफ है। बोले ये नियम हमको मंजूर नहीं, ये कांग्रेस की राष्ट्रीय नीति के खिलाफ है। अच्छा, राष्ट्रीय नीति क्या है कि पेशाब पीते रहो, ये राष्ट्रीय नीति है आपकी? बोले थूक चलेगा, थूक को नहीं रोक सकते। क्यों? बोले कांग्रेस की राष्ट्रीय नीति। गजब बात है। सीसीटीवी कैमरा लग जाएगा तो कांग्रेस को समस्या है। कांग्रेस के दफ्तर में सीसीटीवी नहीं लगा, लगा है ना? किसके दफ्तर में नहीं लगा? किसके घर में नहीं लगा? किसके अपार्टमेंट में नहीं लगा? किसकी कोठी में सीसीटीवी नहीं लगे? वही दिक्कत है, वहां नहीं। जिसके यहां सैकड़ों लोग भोजन कर रहे हैं या खाने पीने कोई चीज खा रहे हैं, वहां शुद्धता की गारंटी हो जाए तो तकलीफ है। बोले देश टूट जाएगा। क्यों? बोले योगी जी ने कर दिया। आपको कांग्रेस को एक कसौटी से गुजरना होगा। कांग्रेस को जिसको वो टारगेट कर रही है, जिसको वो मान रही है कि हम अपना ये विरोध का रुख लेके इस वर्ग के में सिंपैथी अपने लिए जगा लेंगे, उस वर्ग की सिंपैथी ऐसे नहीं आएगी। विक्रमादित्य को पार्टी से निकाल दीजिए, वो वर्ग भी जान जाएगा कि आप में दम है। और अगर नहीं निकालेंगे तो ना इधर रहे ना उधर रहे, बीच में खड़े हो गए। विक्रमादित्य से पहले भी हिमाचल में सुक्खू सरकार के एक मंत्री ने, एक बात और कह दूं, ये भी बड़ी महत्वपूर्ण, सुक्खू सरकार के एक मंत्री ने विधानसभा के भीतर, ये बात राहुल गांधी की सुननी चाहिए, विधानसभा के भीतर कहा, मस्जिदों के अवैध निर्माण का मसला उठाया था और कहा था मुख्यमंत्री से मैं मांग करता हूं मस्जिदें इनको हटाइए। तब असदुद्दीन ओवैसी ने कहा था कि राहुल गांधी आपकी सरकार का मंत्री कैसी भाषा बोल रहा है, उसको भी नहीं हटाया ना, उसको भी नहीं हटाया। उस मंत्री ने ऑन रिकॉर्ड विधानसभा में कहा कि मस्जिदें हटाओ ये। कांग्रेस ने क्या किया? खड़गे जी ने उसको हटा दिया नहीं ना। कमजोर नेतृत्व और कमजोर सरकारें ऐसे फैसले नहीं कर सकती मित्र। और मैं तो कहूंगा विक्रमादित्य कहें, योगी जी कहें, कोई कहे, उसका स्वागत करिए। हमारा अधिकार है कि हम साफ सुथरा खाना खाएं, हर किसी का अधिकार है, वो हिंदू हो, मुसलमान हो, वो अगड़ा हो, वो पिछड़ा हो।
इससे ज्यादा अभद्र और गलीज क्या हो सकता है कि मानव अपशिष्ट मिलाते हैं आप खाने में। उस पर जहां से भी रोक लगे, जैसे भी रोक लगे, लगनी चाहिए। और जो बात सुप्रीम कोर्ट की शुरू में नदवी साहब ने उठाई थी, उस पर भी मैंने स्थिति स्पष्ट कर दी थी। कानून बनाने का अधिकार सरकार के पास हमेशा सुरक्षित है। कानून बन जाए तो फिर ठीक है, अदालत कोई जाएगा तो अदालत उसकी समीक्षा कर लेगी, लेकिन कानून बनाने का अधिकार विधायिका से कोई अदालत छीन नहीं सकती। धन्यवाद।
Co-powered by Tecno.